दोस्तों, जिसने कबूला है कि मैंने Pakistan पे अटैक किया है, वास्तव में उसने अटैक नहीं किया। दुनिया भर की मीडिया आपको Pakistan में होने वाले अटैक के बारे में बता रही है,
Our top story is from Pakistan.
Pakistan के पेशावर की एक मस्जिद में बड़ा बम धमाका होता है।
More than 60 people have been killed in a suicide bombing at a mosque in Pakistan.
17 people, including uh, two policemen, killed in Peshawar.
लेकिन दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि Pakistan के अंदर होने वाले इस अटैक की पटकथा कब और कहां कैसे लिखी गई। इसी के साथ आपको यह भी बताऊंगा कि Pakistan की आवाम आज इतनी तंग क्यों है और Pakistan दुनिया भर में इतना बदनाम क्यों है। वास्तविकता में जो वहां पर हमले होते हैं आतंकी, उनका जिम्मेवार कौन है, तो जानते हैं मेरे ओपिनियन में। दोस्तों, इस धरती पर दो ऐसे मुल्क हैं जो मेरी नजर में आतंकी मुल्क हैं। पहला पढ़ा लिखा आतंकी America और दूसरा अनपढ़ आतंकी Pakistan. इन दोनों मुल्कों के बारे में अगर छोटी सी बात आपको बताऊं तो प्रवृत्ति में फर्क है, काम एक जैसे हैं। जैसे America जो है उसके लिए केवल अपने नागरिक प्राथमिक हैं और बाकी पूरी की पूरी दुनिया जो है वो भाड़ में जाए, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। America तो इतना क्रूर मुल्क है कि जब इसने वियतनाम वार के अंदर लड़ाई कर रहा था तो सारे लड़ाई के असूल इसने तोड़ दिए थे। कितना क्रूर मुल्क है, आप सोच के देखिए कि उसने वियतनाम के 90% जंगल जो हैं उन्हें खत्म कर दिया, उनके अंदर रहने वाले जीव जंतुओं को खत्म कर दिया पॉइजन से। युद्ध के अंदर हथियार चलाए जाते हैं लेकिन पॉइजन छिड़क छिड़क के इसने उनको खत्म कर दिया। अब सोच के देखिए मानवों की लड़ाई के अंदर प्रकृति का क्या दोष था। आप दूसरी तरफ देखिए Pakistan के अंदर, Pakistan अनपढ़ आतंकी है, इसलिए वो अपने लोगों के बारे में भी नहीं सोचता, अपने भविष्य के बारे में भी नहीं सोचता, और वो पड़ोस में रहने वाले मुल्क हैं, चाहे इस धरती पर रहने वाला कोई भी है, उनके बारे में भी नहीं सोचता। Pakistan को तो केवल इतना है कि आप दूसरों को तंग करो, दूसरों को मारो, आतंक फैलाओ, और आतंक फैलाने के बाद आप जब खुद मर जाओगे तो आप जो है जन्नत में जाओगे और वहां पर बेहतर हूरें मिलेंगी। अब मैंने तो कभी देखी नहीं और पता नहीं किसी को मिली हो तो बता दीजिएगा। आपको मैं दोस्तों एक बात बता दूं कि Pakistan आज जिस हालात पर है उसके अंदर America ने अपना फायदा देख लिया, क्योंकि उसे तो अपना ही फायदा लेना है, उसकी तो ये पॉलिसी है। Pakistan ने कुछ नहीं देखा और बेवजह America के साथ ऐसा अलायंस बनाया अपना कि आज खुद Pakistan जो है घुटनों के बल पर है। अनाज की कमी है, भुखमरी है, वहां पर लाइट नहीं है, वहां पर आतंकी हमले हो रहे हैं। पिछले कई सालों के अंदर उसके हजारों लोग आतंकी हमलों में मारे गए। Pakistan को तो आज ये भी नहीं पता चलता कि हमने आतंकी खुद बनाए और वो खुद ही को मार रहे हैं। कैसे मार रहे हैं इसको हम समझते हैं।
क्यों ये सब Pakistan के अंदर हो रहा है? तो सिंपल सी बात है दोस्तों, Pakistan ने कुछ बड़ी गलतियां की थी और वो गलतियां जो मेजर गलतियां हैं उसके बारे में आज मैं आपको बताऊंगा। Pakistan की गलती नंबर एक, उसने आजाद होते ही कश्मीर के ऊपर अटैक कर दिया और इस वजह से Pakistan को डर हो गया था कि कहीं भारत भी दोबारा उसके ऊपर अटैक ना कर दे, और इसी वजह से Pakistan ने अपनी इकोनॉमी का लगभग 60 से 70 प्रतिशत जो हिस्सा था वो सेना के ऊपर खर्च करना शुरू कर दिया। इससे उनका देश गरीब होता गया, सेना मजबूत होती गई। और जब सेना मजबूत हो गई तो उस सेना ने Pakistan के जो पॉलिटिशियन थे उनको दबाना शुरू कर दिया और धीरे धीरे Pakistan के अंदर जो है एक सैनिक शासन का माहौल बन गया और फिर सैनिक शासन लंबे टाइम तक Pakistan के अंदर चला। यह Pakistan की सबसे बड़ी गलती थी। आपको मजे की बात बताऊं तो Pakistan के संविधान को बनने के लिए नौ साल लगे थे और इन अनपढ़ लोगों ने नौ साल के अंदर जो संविधान बनाया उसके अंदर देखिए पहली सबसे बड़ी मिस्टेक की उन्नीस सौ चौवन के अंदर इन्होंने doctrine of necessity add किया, जो सबसे बड़ी गलती थी, जिसका मतलब था कि अगर देश की स्थिति जो इमरजेंसी जैसी हो जाए तब एक बार सेना जो है उसे ओवरलैप कर सकती है संसद भवन को। लेकिन इसका इस्तेमाल वहां के जो सैनिक शासक शासक रहे हैं उन्होंने हमेशा किया doctrine of necessity का, जो एक इमरजेंसी जैसा ही माहौल बनाता है। दूसरी बात कि संविधान बनते ही इन्होंने उसे इस्लामिक राष्ट्र घोषित कर दिया। इन्होंने कोई डेवलपमेंट की बात नहीं की, कोई डेमोक्रेसी बचाने की बात नहीं की, इस्लामिक राष्ट्र बनाएंगे। न जाने उससे उनको क्या मिला, कुछ भी नहीं मिला। अब ये पहली गलती थी कि उन्होंने अपनी सेना को इतना मजबूत कर लिया कि वहां पर जितनी भी चौधर थी वो जनता से छीनकर सेना के पास आ गई, सेना अमीर थी उनकी। दूसरी गलती जो Pakistan ने की वो ये किया कि America पूरे एशिया के अंदर ढूंढ रहा था कि मैं किसके साथ हाथ मिलाऊं, कभी वो भारत की ओर आता, कभी Pakistan की ओर जाता। तो भारत ने तो साफ कर दिया कि हम आजाद मुल्क हैं, अपने जीवन को अपने हुसूलों पर अपने हिसाब से जिएंगे और अपने देश को अपने पुरुषार्थ के हिसाब से हम आगे बढ़ाएंगे। लेकिन जब वो Pakistan के पास गया तो वहां पर उनके भ्रष्ट और लालची जो सैनिक शासक थे उन्होंने कहा कि आइए जनाब क्या चाहिए। तो America ने कहा भाई कुछ नहीं, बस आपकी सहायता के लिए आए हैं, भारत आप पर कभी भी अटैक कर सकता है क्योंकि आपने उनके कश्मीर पे अटैक किया था। तो उन्होंने कहा जनाब फिर हम क्या करें, तो आप ये कीजिए कि आप हमारे साथ एक डिफेंस का म्यूचुअल असाइनमेंट का एग्रीमेंट कीजिए, हम आपकी सेना को ट्रेनिंग देंगे, यूएसए के अंदर ले जाकर वहां पर ट्रेनिंग देंगे, आपकी सेना को मजबूत करेंगे। तो Pakistan ने कहा हमारे पास तो पैसे नहीं है सेना को ट्रेनिंग दिलाने के, क्या क्या चाहिए फिर आपको। तो यूएसए ने कहा कि भाई कुछ नहीं, बस आपका जो एयर स्पेस है इसे यूज करने दो हमें।
तो America एक चालाक लोमड़ी है, उसने Pakistan का एयर स्पेस 1950 से 1960 के बीच में यूज किया केवल मात्र Afghanistan के ऊपर नजर बनाए रखने के लिए, क्योंकि उस वक्त जो USSR होता था, यानी उस वक्त का संयुक्त सोवियत रूस जो होता था, उसका दबदबा था Afghanistan के अंदर, क्योंकि वहां का लीडर जो था वो रूस के टच में था, USSR के टच में था। तो America चाहता था कि कैसे ना कैसे Afghanistan पर नजर रखी जाए। Afghanistan के ऊपर तो उड़ने की हिम्मत नहीं थी, क्योंकि Afghanistan आज तो बहुत बुरे हालत हैं, लेकिन उस वक्त Afghanistan एक मजबूत राष्ट्र था, वहां पर भी सब कुछ अच्छा चल रहा था। तो America ने Pakistan का एयर स्पेस यूज किया उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ पचास साठ के बीच में, केवल मात्र Afghanistan पर नजर बनाए रखने के लिए, और उसके बाद में लगभग 2021 तक वो लगातार यूज करता रहा। और Pakistan की तीसरी सबसे बड़ी गलती ये थी कि उसने अपने ही देश के अंदर, यानी पूर्वी Pakistan के अंदर जो आज बांग्लादेश है, वहां पर जनता को दबाना शुरू किया, और इसी वजह से भारत ने बांग्लादेश को आजाद करवाया। दुनिया के अंदर 1975, 76, 77, 78 के आसपास आप देखेंगे कि दो तीन, दो मुल्क ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा मतलब दुखी थे। पहला America, क्योंकि वो 1973 का जो जंग था वियतनाम के साथ वो हार चुका था, और दूसरा Pakistan, क्योंकि वो भी भारत के साथ एक जंग ही हुई थी उसकी 1971 के अंदर, वो हार चुका था, उसके तिरानवे हजार फौजी भारत के सामने घुटने टेके हुए थे। तो इन दोनों को बड़ा दुख था उस दौर में, 70-80 के दशक में पूरे दुखी थे दोनों देश। फिर इन्होंने एक बड़ा झटका जो और झेला वो ये था कि Afghanistan का जो लीडर था वो मारा गया, और उसके बाद में 1978 के आसपास वो मारा गया। तो उसके बाद में USSR ने Afghanistan को इन्वेड कर लिया। अब इसका सबसे बड़ा झटका तो लगा Pakistan को कि ये क्या हुआ, एक USSR हमारे बगल में आके बैठ गया। और उसके, उससे भी बड़ा झटका जो है वो लगा America को कि इतने साल से Pakistan की सेना को मुफ्त में ट्रेनिंग दे रहे हैं, इतने हथियार दे रहे हैं और इनका एयर स्पेस यूज करने के लिए, उसके बाद भी Afghanistan के अंदर इतना बड़ा चेंज हो गया, तो कैसे USSR को रोकें। इसके लिए America ने Pakistan को जो है एक संधि की Pakistan के साथ, और वो संधि क्या थी कि आईएसआई Pakistan के अनपढ़ लड़कों को आतंकवादी बनाकर Afghanistan के अंदर भेजेगी, Afghanistan के अंदर USSR की सरकार है, तो ये आतंकवादी Afghanistan के अंदर धार्मिक लड़ाई लड़ेंगे और उससे जो USSR तंग होगा और वापस चला जाएगा। और इस चीज के लिए अपने लोगों को मरवाने के लिए Pakistan ने उस दौरान 5.3 बिलियन डॉलर रुपए लिए America से। और ये रुपए कोई आम जनता के पास थोड़ी गए थे, Pakistan की आम जनता बहुत मासूम है, ये सारे के सारे रुपए वहां की सेना के अधिकारियों के पास गए और उन्होंने खूब पैसा छापा। और इसके बदले में 10 साल तक Afghanistan के अंदर लगातार आतंकवादी अटैक होते रहे और ये अटैक Pakistan करवाता रहा।
इसके बाद 1988 के तकरीबन 10 साल बाद जो USSR था ये वापस चला गया, इसने आज़ाद कर दिया Afghanistan को, और 1991 में USSR खुद टूट गया। तो इसके बाद जितने भी आतंकवादी Pakistan और America की मिली भगती से दुनिया में तैयार हुए, सारे के सारे बेरोजगार हो गए, क्योंकि America ने पैसा देना बंद कर दिया। अब ये जितने भी आतंकवादी थे इन्होंने अलग-अलग जगह पर अटैक करना शुरू कर दिया। आतंकवादी की फितरत होती है अटैक करना, तो इन्होंने जैसे बाली के अंदर 202 लोग मार दिए थे, इन्होंने यूएस एम्बेसी के ऊपर अटैक कर दिया, इन्होंने वर्ल्ड trade Tower पर अटैक कर दिया। अब जाकर जो है America उसकी आंखें खुली कि ये क्या, हमने तो आतंकवादी तैयार करवाए और ये हम ही पे अटैक करने लगे। और सबसे बड़ा अटैक America के वर्ल्ड trade Tower पे हुआ। उससे America एकदम दहल गया, एकदम डर गया कि ये क्या, हमारे नाग हम ही को डस रहे हैं। तो उसके बाद में वो आतंकियों के खिलाफ थोड़ा सख्त रवैया अपने, अपनाने लगा। America एक, America के पास टेक्नोलॉजी काफ़ी अच्छी है, वहाँ की सेना काफ़ी वैसे मजबूत है, तो उन्होंने इनके साथ लड़ना शुरू कर दिया। तो ये आतंकवादी बोल रहे हैं कि वहाँ पे तो मरना पड़ेगा America में जाके, तो चलो एक काम करते हैं, Pakistan पे अटैक कर लेते हैं। तो इन्हीं आतंकवादियों ने Pakistan के अंदर ही अटैक करने शुरू कर दिए। और आप देखते रहे, देखेंगे कि सन 2000 से लेके अब तक लगभग जो है, अगर आप फोर्स के आदमी माने और जो वहाँ के सिविलियन माने और जो मिलिटेंट हैं उनको माने, सबको अगर गिने तो लगभग 60,000 के करीब जो है Pakistan के अंदर लोग मारे गए हैं अब तक। अब रही बात कि Pakistan के अंदर होने वाले इन हमलों का जिम्मेदार कौन है, तो मैं मानता हूं इसका सबसे बड़ा जिम्मेदार जो है वो वहां की संसद है, जिसने इतनी अनपढ़ संसद कि उसने अपनी सारी की सारी पावरें पैसे के लालच में सेना को थमा दी। और सेना उनकी इसलिए मजबूत हुई क्योंकि उन्होंने सबसे बड़ी गलती 1948 में कर ली कि उन्होंने आज़ाद होते ही कश्मीर पे अटैक कर लिया। हम भाखड़ा नांगल बना रहे थे और आप हथियार बना रहे थे हम पे अटैक करने के लिए। और आज देखिए दुनिया के अंदर सबसे बड़ी ताकतों के अंदर भारत है और सबसे कमज़ोर मुल्कों के अंदर Pakistan. तो Pakistan के अंदर जितने भी हमले होते हैं वो आतंकी नहीं कर रहे, उनकी जो पूरी की पूरी ब्यूरोक्रेसी है उसके द्वारा तैयार किए गए प्लान्स के कारण हो रहे हैं। और वो प्लान्स जो दूसरों को ख़त्म करने के लिए बनाए गए थे वो आज Pakistan पे ही भारी पड़ रहे हैं। खैर दोस्तों, मेरा ये ओपिनियन आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।